तहे दिल से राम राम। तो मेरे भाई आज का मेरा विश्लेषण ऐसा है जो कि आपके लिए बहुत ही ज़रूरी होने वाली है, ताकि आप इस वीडियो को देखते हैं तो शायद जो म्यूज़िक लवर होंगे उनके लिए ये वीडियो बहुत ही परफेक्ट होने वाली है। ताकि मैं इस जानकारी इसलिए देना चाहता हूँ आपको कि मेरे पास आप देखेंगे तो अभी चौवालीस चालीस की एक नॉर्मल मशीन है जो कि मैं खुद से मतलब मैं खुद से इसको यूज़ करता हूँ, खुद बजाता हूँ, मतलब खुद सुनता हूँ इसका म्यूज़िक। लेकिन जब भी मेरे शॉप पे कोई भी आता है तो मेरे म्यूज़िक को सुन करके वो मेरे मतलब कि म्यूज़िक लवर हो जाता है, यानी कि बोलता है कि भाई हमको भी इसी क्वालिटी का म्यूज़िक प्लेयर दो। तो आखिरकार किस तरह की सेटअप मैंने बना रखे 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 है, जैसे आपको बगल में दिखाई दे रहा होगा कि मैनुअल एकदम सिंपल सा एक आप जो चौवालीस चालीस यूज़ करते हैं उसका सिंपल सा एक मशीन मैंने यूज़ किया हूँ, जिसमें बीटी आपको दिख रहा होगा नॉर्मल सा लगा है, ऊपर एक मतलब बड़ी amplifier मशीन लगी है, लेकिन इसको मैं यूज़ नहीं करता हूँ, नीचे वाला बीटी यूज़ करता हूँ। तो इसको देखते हुए, इसके बेस को देखते हुए, इसके टीन को टोन को सुनते हुए, इसकी बैलेंसिंग को सुनते हुए सभी कोई इसका लवर हो जाता है और बोलता है फाइनल कि हमको भी इसी तरह की सेटअप चाहिए। तो अगर आप म्यूज़िक लवर हैं तो ये वीडियो आपको पूरा वॉच ज़रूर करना चाहिए कि आप एक मैनुअल चौवालीस चालीस मशीन को कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं एक हाई बेस मशीन के रूप में। यानी कि आपको कुछ चेंजेस नहीं करना है, बस थोड़ी सी आपको सपोर्ट करनी है और थोड़ी सी बस हमारे वीडियो को देख करके अपने मतलब वायरिंग में थोड़ा सा चेंजेस करना होगा और सारी की सारी इंट्रोडक्शन आपको इस वीडियो से मिली जाएगी। तो फाइनल आपसे रिक्वेस्ट रहेगी वीडियो के साथ लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। सो हाय गाइस, आपका भाई प्रिंस। चलते हैं वीडियो में, बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि हमने कैसे सेटअप करके रखी है, सारी की सारी जानकारी इस वीडियो से आपको देने वाला हूं। तो पहले के बात ही अभी बोल रहा हूं कि जो भाई ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है उनके उनको तहे दिल से धन्यवाद, शुक्रिया। और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको सब्सक्राइब एक करते हैं तो हमको मोटिवेट मिलती है, या हमारे क्यों कोई कोई भी यूट्यूबर को मोटिवेट होता है कि वो आपके लिए अच्छे अच्छे कंटेंट को ढूंढ करके ला सकता है। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो अगर सब्सक्राइब कर लिए हैं तो तहे दिल से धन्यवाद, नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बढ़ते हैं आगे। तो सबसे पहले मैं क्या क्या चीज़ यूज़ करता हूँ उसके बारे में आपको बता दूँ। उसके बाद में कनेक्शन और मशीन, यानी कि मैं मशीन में कुछ चेंजेस नहीं किया, बस थोड़ी सी चेंजेस किया है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। पहले आपको मशीन के बारे में बता दूं, उसके बाद में आगे चलते हैं। तो मैं सेटअप के बारे में सबसे पहले आपको एक जानकारी दे दूं कि चौवालीस चालीस नॉर्मल मशीन हमारे पास है। उसके बाद में आप सामने दिखेगी तो एक मैंने स्पीकर वहाँ लगा रखी है जो कि आपको ऊपर दिखाई दे रहा होगा, एक स्पीकर मैंने वहाँ लगा रखी है और सामने फ्रंट के साइड आते हैं तो हमने एक स्पीकर यहाँ लगा रखी है जो कि और एक स्पीकर मैंने यहाँ लगा रखी है जो कि आठ इंच की है। ये प्रॉपर बैलेंसिंग के लिए मैंने लगा रखी है कि इस साइड के स्पीकर और एक इस साइड के स्पीकर मैंने गेट पे लगा रखी है। अगर आप भी शॉप में यूज़ करते करना चाहते हैं तो इस तरह के स्पीकर सेटअप कर सकते हैं। उसके साथ अब आपको एक और चीज़ ध्यान देने वाली बात है कि मैं दोनों में ट्यूटर ज़रूर लगाया। आप स्पीकर में देखेंगे तो ऊपर के साइड यहाँ ट्यूटर लगी है और एक नीचे के साइड यहाँ देखेंगे तो यहाँ पर भी मैंने ट्यूटर लगा रखी है और कुछ से मतलब वेंडिंग करके रखे है। आप लोग तो जानते हैं कि वेंडिंग का दुकान कैसा होता है, तो इसलिए मैं इसको थोड़ी सी जुगाड़ के टाइप में इसको मतलब कि ऐड कर दिया हूँ गेट पर। अब बात हो गई है। अब इसकी टोटली मैं वायरिंग दोनों स्पीकर का अलग अलग कनेक्शन, यानी कि एक दो दो स्पीकर फ्रंट का और एक स्पीकर बैक का। मैंने तीनों का अलग अलग कनेक्शन लेकर के आया हूँ अपने मशीन के पास। और सबसे इंपॉर्टेंट एक और चीज़ है कि इसकी जो बेस होती है बहुत ही कमाल के निकलती है। आप लोग मशीन के बेस पे देखेंगे तो हमारी बेस अभी पूरा की पूरी बेस अभी आधी खुली है, टोन पूरी खुली है। और ये बैलेंसिंग का मैंने एक मतलब इसको नब बोलते हैं, नब लग, मतलब वॉल्यूम लगा के रखे हैं एक बैलेंसिंग का। आपको थोड़ी सी नज़दीक से मैं दिखा दूँ तो ये मैंने बैलेंसिंग का एक वॉल्यूम लगा के रखा है कि मैंने जिस साइड को मतलब मोमेंट करना चाहते हैं उस साइड को मैं कर सकता हूँ। और टोन हमारी पूरी हाई लेवल पे रहती है, यानी कि पूरी फुल रहती है, और बेस हमारी आधी खुली रहती है, यानी कि आप देखेंगे तो हमारी बेस आधी खुली रहती है, बस हमारी बेस एक्स्ट्रा नहीं खुले रहते हैं। अब यहाँ से लॉजिक शुरू होती है कि आखिरकार हमारी मशीन इतनी खास क्यों है और क्यों इसका लोग लवर हो जाता है। तो अब समझिए आप, तो अब आप समझिए, जैसे मैंने आपको बता दिया कि सारी हो गई। कितने लोग क्या करते हैं कि ओनली स्पीकर लगा देते हैं, उसमें ट्यूटर नहीं लगाए रहती है। तो ट्यूटर का ये होता है कि आवाज़ को पतला और मोटा करना, यानी कि बेस जो आपकी होती है वो आपकी धमक देती है, यानी कि उसको प्रेसिंग करती है और उसमें मतलब एक जान लाती है जो कि हमिंग का काम करता है। और जो ट्यूटिंग होता है, ट्यूटर ट्यूटर का काम होता है उसको मतलब क्लीन एंड क्लियर देना। कितने लोगों की नॉइस आप लोग सुनेंगे, वॉइस मतलब सुनेंगे तो उसमें आपको एक नॉइस आ, आ जाएगी, या आपका आवाज़ बैठा बैठा सा दिखेगा, या आपका आवाज़ भारी सा सुनाई सुनाई देगा। लेकिन जब आप ट्यूटर लगा देते हैं तो आप जब ट्यूटर को जैसे मैंने हाई लेवल पर कर रखा है तो आपकी आवाज़ पतली आएगी, सुंदर आएगी, सुरीली आएगी। अब एक और आपको एक और इम्पोर्टेंट मैं बात बता दूं कि मैंने स्पीकर का तो चारों का चारों वायर वहाँ से यहाँ ला रखा है, लेकिन मैं बेस जैसे यहाँ से मैंने आधे कर रखे हैं, ये बेस ओनली बैलेंस के लिए है और बेस मैं प्रॉपर लेता हूँ। यहाँ आप देखेंगे तो मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ आप देखेंगे तो मैंने एक नीचे कोने में एक देखेंगे आप तो एक नॉर्मल सा होम थिएटर लगा रखा है जो कि इंटेक्स का होगा। आप देखेंगे तो यहाँ पे मैंने होम थिएटर लगा रखा है, लेकिन हमारी मशीन वहाँ पे है। तो वहाँ से यहाँ तक आप लोग देखेंगे तो ऐसे इंटरनल वायर के सहारे, ऐसे इंटरनल वायर जो कि अलग से लगाए रहते हैं, इस वायर के सहारे यहाँ तक सप्लाई हम लाते हैं। यानी कि हमारे कहने का अर्थ ये है कि जब ये हमारी मशीन, अभी आप देखेंगे जैसे ही मशीन को मैं ऑफ करता हूँ तो ये मशीन ऑफ, साथ साथ हमारी होम थिएटर की भी मशीन ऑफ हो गई। और जैसे ही मैं इसको ऑन करूँगा तो हमारी होम थिएटर की भी लाइट जल चुकी है और हमारी मशीन में भी सप्लाई आ चुकी है। तो ऐसे मैं यहाँ से और वहाँ तक एक वायर, दो वायर लगा रखे हैं। दो वायर इसलिए मैंने लगा रखे हैं, आप देखेंगे तो यहाँ से मैंने इसको ले करके और यहाँ से ऊपर लेकर के आया यहाँ, और यहाँ से ऐसे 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 हो करके आपको दिखाई दे रहा होगा कि ये वायर हमारी यहाँ से दो वायर इन हो रही है हमारी मशीन के तरफ। अब आप समझेंगे एक लॉजिक में और आपको बता दूं कि इसका इनपुट, इसका आउटपुट यानी कि पैनल का डायरेक्टली आउटपुट हम इस मशीन के साथ साथ इससे आउट करके एक मैंने ट्रांजिस्टर इसके अंदर डाला और इससे आउट करके यानी कि बैलेंस करने के लिए हमने एक ट्रांजिस्टर लगाया कि हमारी दोनों में मोमेंट सेम मिले, और इसका आउट मैंने डायरेक्टली वहाँ पे ला करके डाल दिया, यानी कि यहाँ से यहाँ तक मैंने इससे इसका आउटपुट और उसका इनपुट मैंने एक मैच करा दिया। अब आपको एक और चीज़ समझनी होगी कि इसमें होती है बैलेंसिंग ऑडियो, यानी कि जब आप कुछ देखेंगे आप जो तीनों साइड में अलग अलग स्पीकर ऐड करके रखे हैं, चार भी ऐड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी।
लेकिन मैंने क्या कर रखा है कि इसमें तो आपको सब, इसमें आपको ए, मतलब आईसी तो मतलब टू ही होते हैं, तो मैंने क्या किया, कनेक्शन इसका ऐसा किया कि ये वाली हमारी जो ये वाली स्पीकर है, ये वाली स्पीकर, इसके साथ मैंने इसको ऐड कर दिया, इसके साथ मैंने इसको ऐड कर दिया। इसके साथ ऐड इसलिए किया ताकि इसकी बैलेंस और इसकी बैलेंस परफेक्ट मिले और हम जब यहाँ से बैठते हैं तो हमको ऑडियो एकदम क्लियर मिले। और इसका मैं, इसको मैं सिंगल इसलिए छोड़ा ताकि मैं इसको जब मतलब सपोर्ट करूं, यानी कि इसको जब मतलब कि हाई रेंज वॉल्यूम मिले तो ये इसकी आवाज़ इससे लड़ करके, यानी कि इस स्पीकर से लड़ करके, और जो रिफ्लेक्शन पैदा हो, यानी कि जो मतलब क्या बोलते हैं उसको अट्रैक्टिव साउंड पैदा हो, वो जब कस्टमर को सुनाई देगी, दोनों के दोनों काउंटर के बीच में जब कस्टमर को सुनाई देगी तो भाई किसी के भी होगी, मन तो मोहित हो ही जानी है। तो अब आप लोग तो ये समझ गए होंगे कि हमने कैसे सेटअप कर रखा है, लेकिन आपको एक और चीज़ कि इसकी आउटपुट, इसकी आउटपुट उसके तर वहाँ तक कैसे डालनी है, इसकी बहुत मतलब ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी इसलिए मैं शूटिंग नहीं कर पा रहा हूँ। तो आप लोग तो ये समझ गए होंगे कि कैसे मतलब है स्पीकर की बैलेंसिंग कैसे की जाती है तथा स्पीकर कैसे फिक्स की जाती है। जैसे यहाँ मैंने स्पीकर डाला और यहाँ स्पीकर डाला, तो ये दोनों स्पीकर की बैलेंसिंग एक होती है। आप मतलब जैसे आप टू लेयर की ऑडियो सुनेंगे, जैसे आप होम मतलब है हेडफोन कानों में डालते हैं तो उस सिचुएशन में जब आप सुनते हैं कि एक इधर से आवाज़ आती है, एक इधर से आवाज़ आती है, मतलब थ्री डी जिसको साउंड बोलते हैं, थ्री डी साउंड वही काम कराती है ये। तो अब ये आप तो डबल आईसी की ये स्पीकर है, तो मैंने दो दो स्पीकर का तो कनेक्शन समझ गए होंगे कि यहाँ पे डाल चुका हूँ। अगर चार लगाते तो इससे इसको कनेक्ट करते और इससे इसको कनेक्ट करते हैं, अट्रैक्टिव साउंड मिलती। अब बात करते हैं मशीन की क्वालिटी। तो मैं इस मशीन की क्वालिटी आपको अगले वीडियो में, अगले एपिसोड में दूंगा, क्योंकि अगर आप चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा मशीन मैं कैसे बनाया हूँ। मैं थोड़ी सी मशीन में भी चेंजेस किया है, क्या चेंजेस किया है वो भी मैं आपको अगले वीडियो में बताऊँगा। तो आप मतलब इसकी आउटपुट कैसे निकाली जाती है, इस पैनल की आउटपुट, क्योंकि इसकी तो पैनल डायरेक्टली इसमें इनपुट दे दी रहती है मशीन में, लेकिन मैंने इसमें से इंटरनल आउटपुट निकाला, इसकी पैनल की आउटपुट निकाल करके डायरेक्ट मैंने वहाँ तक दिया। तो आखिरकार आप लोगों को इस तरह की वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स खाली है, कमेंट भी कर सकते हैं। सो फाइनली आपको वीडियो कैसी लगी है, ये सेटअप कैसा लगा है, अगर सेटअप इस तरह की करना चाहते हैं तो अगर आपके पास ये अवेलेबल है तो इस तरह के सेटअप कर सकते हैं। कितने लोग इसको हाई लेवल बेस के साथ बजाते हैं तो भाई उससे उतनी अच्छी आवाज़ नहीं आएगी। तो जैसे मैंने आपको बताया उस तरह के सेटअप कर ले, फाइनल आपकी आवाज़ अच्छी आने वाली है। मशीन आप चाहते हैं कि हमारे तरफ फिक्स करने का तो कमेंट बॉक्स ज़रूर करिएगा, कमेंट में आपकी पूरी रिप्लाई दी जाएगी। नेक्स्ट वीडियो उसी पर रिलेटेड होगा, तब तक हमको दीजिए इजाज़त। आपका भाई प्रिंस, मिलते हैं नए वीडियो में।